अब बंधू इदूलहिं कह रही है नाही जड़ी गए बावी जड़ी गए अर्थात राग जला वेश जल गया तो मिठ गए आवाजादी राग वेश के कारण ही हमको बार-बार मां के गरब गाय के गरब बकडी के गरब भोरा के गरब हाथी के गरद में जीट पो जाना पर वब लोग। आप भी मस defines आना पर अगमांत पिर जाना परता है फिर आना परता वे को लोग समयन हो गया आज तक मैं मंदीर का मौह ह complaint बेंकर मश्जिद में आ तो में नहीं गया गेरगा भी नहींगिया और पुर्ड़ा भी नहीं गया मेरे लिए मंदिर है बडीज टेंपुल यह काया मंदिर जो प्रकिर्पी ने बनाया वो मेरा मंदिर और उसी मंदिर में मेरा भगमान यह आत्मा राम निवास कर रहा है मैं उससे सने करता हूँ प्रमात्मा के बना ये मंदिर से मेरा सने है लोगों के बना ये मंदिर से मेरा सने है जिस प्रमात्मा ने काया रुपी मंदिर को बनाया जिसके अंदर में आत्मा राम भग्मान बैठ गए है उससे मेरा सने है आज तक 65 परस का उम्र हो गया मैं अपने करम पर हूँ गुरुजी ने करम सिखाया आज तक मैं एक चीटी को नहीं मारा हूँ आज तक मांस मचली तारी दारू गाजा भांग बिरी सिग्रेट पांच सोपारी नहीं खाया आज तक किसी से दलाली घुश्वरी पांच निया पैसा यहां तक कि मैं कहीं सत्सन में गया किसी के साथ आज तक साथा ब्याना लबाद संकर नहीं किया कितना रूप्या ने तो हम जाएंगे मैं अपने कर्म के अपना कर्म से डरता हूँ हमको किसी भद्वान देनी गवता से डर नहीं है मुझे अपने कर्म से दर है मैं चौबिस नहीं सोगता हूँ अगर मुझस से कोई गलती हो गई उसका परिसमेंट हमको बहुना कर जाए इस लिए पांग फूब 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 किसी से ड़र नहीं हम ड़र अपने केवल खर्म से एचार शिरी में बताया कि बेटा कर्म से ड़रते रहना चुष्ण गलता में किसी को दुख न हो जाए तुम से ऐसा कर्म कभी मट कर आ किसी से डर्वन नहीं किसी सो better माना से कभी डर्वन नहीं डर्ना केवल कर्म से, बंदू, आज सारे लोग राज्यस में प्रसे, कोई तीन चंदन किया है, एक राम है, एक लक्षमन, आएक सीता, माथा में घसले है चंदन, अग किरिशन की धर गए, किरिशन आपका मुरह उखार लिया है क्या, कि वैगन तोर लिया, महादेर की धर गए तैन खिले, दुरका किधर गई चनल की अनुसाब, कि धर गए, महादेव की तीन भाई थे, बर्मा, बिश्नु, महेश, बरहम देव, बिशंदेव, आ महादेव, एक भाई से, बड़ा प्रेम है, महादेव से, आरा हम देव, बिशंदेव, भईगन तोर ले है, कि कोई उसक बहुत को छोड़ा रहा है राम के भजने वाले आज रहीम से द्वेस है क्रिश्म के भजने बाले को करीम से द्वेस है महादिर के भजने बाले को मुहम्मद से द्वेस है हरी के भजने बाले को हजरत से द्वेस है ब्रह्मा के भजने बाले को दिश्मिल्ला से द्वेस है बजननबली के भजने बाले को मुहम्मद अली से द्वेस है मक्का जाने वाले को मखुरा से द्वेश है कावा जाने वाले को काशी से द्वेश है गंगा नहाने वाले को जम जम से पूरे स्थिस्टी राग द्वेश में चल रहे हैं कहाई भाजन भगती नहीं हो रहा है जलं एक दूसरे से सारे लोग चल रहे हैं कि वह जागा कल्यां कल्यांत तब होता है पुछ गुरुदेव अलिलाग सहब ने गरंथ लिखा है उसका नाम है अपनी घीत कोई सोखा के गीत गा रहा है कोई कारी के और यह कोई का रहा है हन्मान के कोई गा रहा है सिवरी के कोई गारा है मीरा के कोई गा रहा है शुपच भगत के मुझा रहा है तरू पी रहा है मास खा रहा है अपनी कीत है अपनी कीत कहां गई रिख ओ айте कीत जेने कुई नहीं भीरी पी रहा है अब और से बिखने कर लिस्ट कई आत्ष का कंतर का हो रहा हुआ महां सोऑ बक्री कर मा दिया भगईत गाया बख़ी कचबादिया एक देखे तो टेबूल पर गजा रखा हुआ है बीरी सलाई सोपारी चाय पत्री उधर स्टोब चल रहा है इधर भगईत हो रहा है इधर दुर्देशन चल रहा है इधर भगईत हो रहा है अपने की पवित्रता अपने की पवित्रता अपने विचार की पवित्रता है दूसरे की गीत डाने में सारे लोगों का समयदा है कि हम लोग अपना गीत गाते मैं काता हूं मैं सदुरु कभीर के गीत को भी नहीं गाता हूं कि एग्राज में पूछा हम से आप गिस को मानते हैं हम दिबर्तमान हुरु सद्गुरु को मानते हैं आपका माली कौन हैं किबीर तो गय। है कभीर सबसरा में कभीव की गारी थरी ठीद हो गारी खुल चुकी उस बस अड़ा में आकर के आचार शरी भर्म सरूप की घारी लगी है हमको उस गारी पर चब्लांब आज भर्म कभीर ने कहा था शुखिया सबसंसार खाए निन्दसो बलरे की दुखिया साहब कभी न दुखिया साहब कभी कभी हजारी पर साथ विवेदी जो हिंदी के प्रकांट विद्वान थे उन्होंने लिखा हाथी के पाउं में सब कि जैसे हाथी सड़क पर जा रहा है और उसके पैर का चिन उक्या उस पैर के तिन पर किसी भी दुनिया के जानवर का पैर रखागा वहां थी के पैर से उखाग नहीं है उस परकार से कभीर के बानी से बाहर इस दुनिया में किसी का बानी है कभीर ने निस्पक्ष बोला सारे करंद पक्ष के है कभीर ने कहा पक्षा पक्षी के कारने सब जग रहा भुलान निस्पक्ष हो के जो भजे सो ही संद्व अब भी जब उलटके देखें बिलकुल निस्पक्ष अब लोग गौर कीजिए अगर निस्पक्ष नहीं होता तो दिनांग समस्तिपूर के कल्यानपूर में बुरुजी का सर्धानजली सवा मनाया गया सर्धानजली सवा के बाद गोरखपूर का एक ब्राम्मन नाम उसका जयप्रकाद छा हमको फोन किया मेरी मां मर गई है अई कहता है करम कान करने के लिए और आपका परवचन जब मैं यूटूब पर सुना मैंने समझ गया यह जूटा है मैं भी ब्रह्मान हूं जै प्रकास पांडे मेरा लूब और किसी संद को जाता हूं कहने कभीर मत क्या उसार हमारे मां का संधान्जुली करवा दीचे तो तहता है निवुल हुआ है तुम तुम्हारे हैं नहीं जाएगे इसलिए मैं आ रहा हूं मेरा दिख्षा दे दीचिया कि आजाये कहां मैं बैसाली पकर रहा हूं बैसाली छुट गई विचारा काठ्व गदाम पकर के आया दस बजे रात में तो समस्ति पुराया मैं कहां रुख जाये वहाँ किसी होटल में चले जाए अब बेरने के भड़ा पर सो जाए असवेरे मेरे हैं सवेरे आया मैं उसक को दिख्षा दिया कभीर के बानी में वो तात्त हो आदमी गया 22 अप्टूबर के मेरा कार्ज करम है बोरखपुर में फिर किसके हां मुहम्मद संसुतीन गया ऐसा है आपका परवचन सुनकर यह साफ राप बात सुनकर मैं इसलाम को त्याद दिया यह जुटा है इसलाम और खरीद के लाओंगा भोजन की सामगडी लाओंगा वो बनाएगा आप खाएंगे और आपका परवचन चनेगा सारे हुदू मुसंभास हो देगा है कहां भज रहे हैं और हमको लोग क्या काता है मालूम है साहे तंका मिलाइए दुलाइए को बुलो तो हर सब पैसा किया है नोच कमारा है जूत बोल बोल करके लोट है हमसे बोलवा मिला दुला के तो पैसा पानी में जाएगा ग्यान तो कुछ होगा नहीं है कल्यान होगा कैसे है बंदू हो और दुलिर कह रही है गुरू जी ने जब ग्यान विवेक की आग लगाई तो राग और देस जल दोनों चल जाएगा रहेगा नहीं का रही है पारे परोशिन उन्हूं चरी गए के मुरा मत्या चलाई नहीं हरमा में आग लगी कर यह जीव का गुदिया ड्याद कौन है राख कान ला जिब्या तुचसरी प्रिम इस तुल इनको बार बार नहीं है अब बार तो अब जिब्यान पहता है दारू दो मश्री दो मूरगा दो दो कबटर दो जाना पढ़ेगा नहीं हर की ना गड़ में जाना पढ़ेगा इजिन को की ना बोलिए जिब यह ले जाएगा ना घीच के इगोतिया आप कहता है सिनेमा सर्का स्ट्रेटर नोटन की विरेशिया हमको देखाऊ काम कहता है गजल फिल्मी कबादी घोजपूरी हमको सुना ना कह आता है असपर्श कड़ाओ यह पांचो को दिया के कारण इजी होई तुर्दस आओ कि बार बार नहीं आरा सशुडा आहिया नहीं आरा सजों धान के गुरेंचे बोला हुआ दिमारी का आई एक लोटा जों लेले बहु आनी दिलेंचे आई वह अगर बत्ती बार्भरी अब बिमारी एकड़ा पति नहीं जे बिमारी कभीर साहब कहते हैं संतो धर में जगरा भारी ही हो संतो धर में जगरा भारी रात दिवास मिले उठी उठी लागे पांच धोटा एक नारी न्यारो न्यारो भोजन चाहे पांचो यदिक सवादी हो संतो धर में जगरा भारी इकाया रूपी घर में इतना भारी जगरा लगी है बाहर की जगरा है सास पतो के पती पतनी के गोतनी के ननत भावी के बाप बेटा के भाई भाई के तो पंच भड़ी आएगा सरपंच भड़ी आएगा दरोदा भड़ी आएगा और नहीं तो जज भड़ी आएगा कि काया रूपी घर की चर्चा सद्गुरु कभीर करते हैं कि काया रूपी घर में जगड़ा लगा हुआ है रात दिवस मिली उठी उठी लागे रात दीन का जगड़ा है 2400 जगड़ा क्या है जगड़ा फांच दोटा एक नारी धोटा माने होता है यह काशी उतर परदेश का सब्द है चुक्यों करक्रु कभीर कासी में रहा करते थे वहां के बेटा 5 छे मा एक है एक स्षाडु नारी और बेटा 5 है है एक बेटा चाहता है रोटी दाल जबास जी क्गा चाहता है भाग सबचे एक मेटा चाहता है खीर पूरी एक टाज्क भी एक वन्चा तरह देना है नएक मेटा उसी परकार से ये कि प्छा रूपी नारी है अब बेटा पांच है आख कान नाख जिब्यात वचाथ आख अलग भोजन अपना माम रहा है आपके सामने टीवी खोल के रख दिया जाए आख का भोजन मिल रहा है तस्वीर आ रहा है टीवी में अगर साउंड नहीं है अब आज है होलिये टीवी में कान का भोजन नहीं मिल रहा है कान आज नहीं बैठ लेक्भ जांने जो और मुरादी दुर्बतिकेर दोहागिन बेटे धोड़ई चांप चपेरे कहें कवीर सोई जन मेरा जो घर की राद्वी में घर में इतनी बड़ी धगरा है अलोग इतना असांग समझ लिया है कि औरस अब जाती है दुर्गाजी के खुईचाब अच्छा यी बताओ शसुलार जाने के समय मा देती है बेटी के खुईचा की बेटी ये देती है माई के तो लोगाजी ये कर सके बेटी है ना बेटी है ये जाई खुईचा देवे कव मानम को ग्यान होगा कहां भस रहा है साब कहां जा रहा है किस रास्ते में अगर किसी की बेटी ससुलार में है उसके नई हड के लोग मर गए जब इन भी गया घर तूट गया ससुलार में रहती है और गोतिया ब्याद पट्टी पटिदार में चचेरा फचेरा भाई में अगर किसी के घर में प्यासादी शुक्सराब का जग है तो वो चचेरा भाई भी उस बहन को बोलाते लिए चलिए उसके नई हड में कोई है नहीं दस दीस बड़स हो गया जड़ बुला लाते हैं नईयर की लोग से दर्संद करसा अपना में जूट लेकिन दुलहिं का रही है गुरू जी ने जो घ्यान भी बेक्याद लगाई उसमें पार परोसिन नहीं जड़ी गये गोतिया भी उसी में जल गया अब के मोर चर्चा चलाई के मोर बतिया चलाई कौन मेरा चर्चा करेगा अशसुरार से मुझको नहीं हवाएगा अठाती जीव का गुतिया है पांचो इपांचो भी जल गया गुरू के ज्यान के आद में इपांचो का स्वाद भी जल गया अब गुनें जाएगी नहीं हर नगर में अब दुख में जाना है कि सशनार रहना है क्या हो रहा है इस दुनिया के अंदर इस दुनिया के अंदर चार गुरू बना हुआ है पाद्री जी मोलवी जी पंदी जी और भगता इस चार वो गुरू है काल के दलाल यह सारे लोगों को अवरत मर्त को पढ़ा रहे हैं या और सब पूछे दी पंदी जी से पंदी जी कल ठापिन कहिए पड़ गया पढ़ गया जग मांदी एक डगरा को रुष्ट लेके लिख लेके पंदी जी खन्मा कहिया है नहाए का यां और दिन्नर नहाए के एके दिनन अपारन के तीन तक वर चुनि मचली मगाखत आए यही सब जब जब इन लोगों का चल रहा है यही समुक्ति कमार्ग यही समुक्ति कमार्ग चल लहा है यह डखाइट का दिरो गया डखाइटी कर भागों का महिन्ना नदी भरी हुई थी अग दोसों डखाइट घाट पढ़ गया और बेचारा घटबार नवका लेके खाला थी जब घाट के निकट पहुंचा तो मैनेजर सहर का सुनो जी अगर डखाइटी में जाएंगे पार उतर के कहीं मामला फस गया कहीं पुलिस से मुझ भेर हो गया तो यहीं खटबार दबाही देगा यहीं लोग तो पार किया तर तो फस जाओगे सावाद मुश्कीद हो जाएंगे ऐसा करो चले हम लोग कुधात पर और कुधात पर जाके हेल के पार कर जाएंगे चले वह पुधात पर साला डखईत हेल गया हेल के उस पार गया तो डखईतू का जो हेका मैं नेजर वो कहा कि सब लोगाइन में कढ़ा हो जाओ मैं पहले गिंदी कर लेता हूं सब आदनी हेल के पार किया कि रही है सब गुल्हाइन में कारा किया गिंदी किया एक दो तीन चार पाम छो साथ आठ नौ अरे नौवे हो रहा है क्यों वह अपने बोल नहीं कि कर दो जो रहा है इसका मतलव एक साथी दूब गया दूसरा जाकित नहीं आपने गीनने में प्रोड़क है लाइए हम गीन के पुराते हैं दूसरा गया एक दो तीन चार पांच छो साथ आठ नौ ठीके नौवे हो रहा है वह अपने को नहीं पुराते हैं वह गिंती किया एक तीन चार पांचों साथ नो मरी से भी नुए हुए दौसों जकाइट पार कर गया सब से नुए हुए आके ओ इसका मतलब एक साथ ही दूब गया अब उसके घड़ का लोग कल्ब इंचेगा कि मेरा पती कहां गया मेरा बेटा कहां गया तो क्या जमाब दोगे अब हरन का मुका चालो उसके गार्जियन को लास हाजिर कर देंगे आपका बेटा जूब चमर लास देदेंगे संतों सो हो जाएगा चलो आज ड़काईती नहीं होगी अज लास निकाले राट सारा ड़काईत नदी में दूब मारते मारते को दूबा तो था नहीं तो गिंती का है फेर मारते मारते भोर हो गया दिला नहीं एक संद जी भोरे भोर डोल डाल के लिए आये नदी पर देखा यांजान आदमी सब दस आदमी दूपी मार रहा है का आप लोग कौन है कहां के रहने वाले हैं का बाबा साधू से जूच जूच बोलना ठीक नहीं है हम लोग ड़काईत हैं और एक साथी हमारा डूब गया उसी को खोजते खोजते भोर हो गया वो मील नहीं रहा है कहां आप लोग घर से कितना चले थे कहां दौस अब ही कितना हो रहा है नव चलिए लाइन में लग जाएंगा साधू बबास सब को लाइन में लगाया और गिंती किया एक दो ती 3 4 5 6 7 8 9 10 का रिया भागा 10 के 10 तो तुम्हारा कोई आदमी जुआ है लजा गया सब डगए लजा के अपने घर का रास्ता है क्योंकि दीन हो चुका था देखा कहीं पुलीस आजया तो मंगनी में फेरा में पढ़ जाएंगे लंबा लंबा पहर करके दो धकई सब निकलना श कि दकायत नदी में डूपी कम मारे और अपने घर कब गए जब तक अपनी गिंती नहीं हुई तब तक नदी में डूपी मारे अजब अपनी गिंती हो गई तो निजगर आज दुनिया के लोग सारे देवी देवता को गीन रहा है अपनी अपने तब वारी खा लिया अपने तब वारी खा रहा राम के गीत गाने में बिकल है किरिश्म के गीत गाने में असोखाकारी के गीत गाने में बिकल है आपने मुलगी खाएंगे अपने दारू पी रहा है, अपने बीरी पी रहा है, अपने सिख्रेट पी रहा है, अपने गाजा पी रहा है, भांग पी रहा है, सिखर पड़ा खा रहा है, जड़ता की माम खा रहा है, चार पी रहा है, अब अगवान के भूत का रहा है कृइब सब लोग अपना कल्यान के मार्द पड़ा गए सब्सक्या कि नारा लगे किसी के हमत रहिए किसी के स्टेपनी मत बन जाएए अपना अपना भजन कीजिए अपना भजन करने का मतलब है सुधसाखाहारी हो जाएए दुरिवशन मुट्थ हो जाएए माता पिता हुरू का स्वा कीजिए मानब से प्रीम कीजिए मानब प्रेम का पात्र है और माता पिता गुरू सर्दा के पात्र है इन से सर्दा कीजिए और मानब से प्रेम रखिए मानब प्रेम का पात्र है कोई जातियता नहीं कोई संपरदाइता नहीं कोई उंच नीच का भेद भाव नहीं कोई अवर्न सबर्न का भेद भाव नहीं, कोई अमीर गरीब का भेद भाव नहीं, कोई गोरा काला का भेद भाव नहीं मानब मानब है और मानब प्रेम का पात्र है माता पिता गुरू सर्दा के पात्र है और मानब प्रेम का पात्र है माता पिता गुरू में सर्दा रखिये और मानें से परिम और तीसरी जितने पशु पक्षी जीरा मकोरा है वो करुना के पात रहे चुक्छे उनके पास ग्यान नहीं है वो अग्यानी है वो भोग जो नहीं में पड़े है आप उस पर दयाद कीजिएगा तो वो जिवित रहें करेंगे अनुक्राउमर करेंगे वो दया के पात्र है उन पर दया कीजिए अचार स्री बोला करते थे मनुष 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 परकिर्टी से साकाहारी मांस उसे अनुकूल नहीं है पसूभी मानव जैसा प्राणी वो मेवाफ़ भूल नहीं है वो जीते हैं अपने स्रम पर उनकी होती नहीं दुकाने सागर देती उन्हें न मोती हीरे देती उन्हें न खाने उन्हें नहीं है आए कहीं से और न उनके पोस्ट कहीं है नहीं कहीं के बैंकर बपने नहीं कलरत कर गोस्ट कहीं बस्त्रा भरन न मिलते उनको मिलते उन्हें दुखूल नहीं है अता दुखी को अधिक सताना यह मानद के अनुषू को सत्नराइन के कथा कहवाने बाले को पांच दिगा में मुर्दा खाना है और सत्नराइन बड़त कथा कहवा रहा है और बैनात हम के तैयादी में अजीब पढ़े कैसा था कभुत्तर पाले हुए है भकडी पाले हुए है भेरी पाले हुए है जीव बद करा रहा है अब भगवान के तुझा का रहा है कि इसारे जीप है प्रिम चाहते हैं और सारे जीफ दया चाहते हैं एक प्राणी दया का भूखा एफ के फीच्पर हाथ दे Broken देखिए गाई के पीच परहाथ देके देखिए वह आपके देह में सत जाएने एक वो ह्याद्या चाहता मूद प्रिम चाहता है बक्री के चरवाहा बक्री को खोलता है चराने के लिए तो बक्री आगे भाग जाती है चरवाहा पीछे हो और उसी बक्री के गर्दन का रसी जड़ा कसया के हाथ में देखे देखिए कसया आगे घीच रहा है अब बक्री चार उपए पीछे हो इस चंडाल और अवरत मर्द उ निर्दाई बने है भगती करते हैं बखरी कटवा के बुर्दा माई के खोईचा भरते हैं अचार श्रीयक दिन पोल ला है थे धर्म सरुपसा है कि हमारी मंडली कही जा रही थी सत्सन में अब बीरी गमेल गाओ कि धर है बीरी गमेल बीरी गमेल में बहुत सारे ब्रह्मन लोगों का घर है यही बीजिया दस्नी का समय अठनी का समय था सारे लोग चले जा रहे थे आएक सावा सो बकरा लाइन से बाला हुआ सारे मंडली के लोग दुरगा जी के मूर्ती के सामने बैठ गए हर्मुनियम खोले धोलब खोले और जाल खोले अलगे भजन गाने ताकि आज हम ही लोग कट जाएंगे लेकि इस बकरा को नहीं कटने देगा भजन गाते गाते जब बकरा कटने का समय निकल गया तो सारे ब् छोड़ दो बकरा को खोल दो बकरा को खोला गया सब भाग गया अधां मिठाई खरीब के लेया यही दुर्गाजी को चरहा तो दिया एक बुर्हिया बढ़ामुनी बुर्हिया मुसमात थी वो आ गई इस जगह अक्या कहती है बजड गिर जाई बबाजीया के देपर हमन मस पूजा करते हैं इसी का नाम पूजा है हक्या का नाम पूजा है कितने बकरे कात दिये गए जब देवदत ले हंसको मारा था हंसको बचाया किसने सिधार्थ गौतम में अपने गोद में लेके और उसके बदल में जो तीर चुभा था उसको घीच करके सिधार्थ गौतम में मलहम पट्टी कर दिया आपने गोद में रखे हुए थे हंस थर्थर काप रहा था डढ़के बढ़ा आ गया देवदत का भईया यह हंस मेरा है मैं ने इसको मारा है हंस मुझको दे दो सिधार्थ ने कहा भईया मारने बालों से बचाने बालों का अधिकार अधिक होता है इसलिए मैंने इस हंस को बचाया है मैं दोनों चचेरा भाई थे दोनों में जंजट रोने लगा सिधार्थ का एक काम करो किसी पंच को बलबा के पंचईती करवा लो कि हंस किसका हो पंच मनोनीत हो गये सिधार्थ गौतम के पिताजी सुद्धोधन पंच हो गये सुदोधन ने देखा अगर भतीजा के तरफ मैं बोलता हूं तो बेटा हमारा कहेगा पपा हमारा भतीजा के तरफ हो गया अगर बेटा के तरफ बोलता हूं तो भतीजा कहेगा बड़ा पपा बेटा के तरफ बोल दिया एक युक्ति उनको सुजी और सिधार के सुदोधन ने कहा एक काम करो बीच में हम्स को रखो अज इतना ही दूरी पर देवदत तू जाके खड़ा हो जाओ इतना ही दूरी पर सिधार तुम जाके खड़ा हो जाओ समान दूरी पर पचास पचास गज या विस विस गज के दूरी पर दोनों आदमी खड़ा हो जाओ अग बीच में हंस को रखो हंस जिधर जाएगा हंस उसी काओ आप लोग बोलिये हंस किधर जाएगा मारने बाले के तरफ की बचाने बाले के तरफ आज हिंदू कहे जाने बाले लोग आज मुसल्मान को फेल कर दिया मुर्गापुशने मुसल्मान फेल हो रहा है इसके सामने आब आयठ जाम करता है इनार्दी करता है इसकी पत्नी छट करती है अधार में मुर्दा सिजता है अव धूमा उपकोना बला देवता को लगता है मच्छी मास के धूमा उपपियावा कोना में सुम रहा है बैचके अधारम हो रहा है पूजा चल रहा है कल्यान का मार्ग हो रहा है बंदू यह पक्षपार्थ से काम चलने बाला नहीं है आप हिंदू को मुसल्मान के बिरोध कीजिए मुसल्मान आपका बिरोध करे सीख हिसाई का बिरोध करे इसका गरंथ उसका बिरोध करे उसका गरंथ उसका बिरोध करे यह कहीं भजन और कहीं भगती नहीं है हम सारे लोग मानव हैं सारे लोग पर्किर्टी परदत इंसां बनके धर्टी पर आए हैं सहां कभीर को देखा जाए आज पुरा के मो करत आज हिंदु के सोनमान पार सभी दो तरह है जैसा कीने हिंसान के मुशलमान के रिखिर वह Cup निगा निया बधना आ है कभीर को कमंडल है न लोटा है न बधना हिंदु धोती पाना है मुसल्मान लोगी पाना है शब्गुरु कभीर को न धोती है लोगी यह अर्वन को भी न चला लगवटा पहंते हैं। हिंदु को कुछ कहे तो कहा बाबा आप हिंदु है तो साहर तबीर ने कहा हिंदु को हो तो है नहीं मैं हिंदु नहीं हूं मुसल्मान भी नहीं हूं तो कहा आप क्या है पांच तत्व का पूत्रा के गईवी खेले माई मैं पांच तत्व के काया में रहने वारा अज गईवी नव मात्र को वड़ेश दिया जिसका कारण है ताज हिंदु मुसल्मान शीर्ठ विषाई दुनिया का कौन ऐसा ग्रंथ। दुनिया का कौन ऐसा मлच.. दुनिया का कोन ऐसा संग.. दुनिया का कोन ऐसा घ्रंफ.. जहां कभीर की चर्चा लो। जैसे.. 56 परकार के ब्यंजंथ एक नमट के विनाफीका है.. वैसे पूरे पृछली और पूरी स्रिष्ट्टी एक कभीर के बिनाफीका है.. कई रस नहीं है और कई दम नहीं है कभीर के दिए ऐसे भजन करना है अपना कीजिए परसपात करना है कीजिए जो करना है आप कर लीजिए लेकिन काम चलने वाला नहीं है वहां सचाय नहीं है सचाय कभीर की बानी में है निस्पक्च हो जाएए सब को मानव समझे सबसे प्रे कि जिए मानब से प्रेंग कि जिए और मता किता गुमें साहर कि जिए